नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil academy के इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ डिस्कस करेंगे जो कल काफ़ी सुर्खियों में था। ट्विटर पर भी वो काफ़ी ट्रेंड किया है। Supreme Court in a majority verdict upholds the EWS quota. देखिए, जैसा कि आप जान ही रहे होंगे कि साल 2019 में एक नया रिजर्वेशन प्रोविज़न लाया गया था EWS यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। अब क्योंकि ये ओबीसी, एससी और एसटी कम्युनिटीज़ पर लागू नहीं होता है तो कई विरोध भी दिखे। फिर एक और बात हुई कि बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और इंदिरा साहनी केस को ये वायलेट करता है, जो कि 50% का जो सीलिंग है उस पर भी ये काफ़ी विवाद हुआ। कल यानी 7 अक्टूबर 2022 को सुप्रीम कोर्ट ने इस पर एक ऐतिहासिक फैसला दिया है। 5 जजों की बेंच ने इस केस पर सुनवाई की है। बेंच ने तीन इस टू दो के रेशियो में इस EWS कोटा का समर्थन किया है, मतलब कि 3 जजों ने EWS का समर्थन करा है और जो बाकी के 2 जजों हैं उन, उनके ओपिनियन में डिफरेंस आया है। पहले जो आपका रिजर्वेशन आया था वो सोसाइटी और एडुकेशन के बैकग्राउंड पे आया था, मतलब सामाजिक व शिक्षा के आधार पर आरक्षण दिया गया था, जिसमें अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति को 27%, 15% व 7.5% आरक्षण दिया गया था। एनडीए गवर्नमेंट ने 2019 में 103वें संविधान संशोधन से EWS यानी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 10% रिजर्वेशन का प्रावधान लेकर आया। पहले आरक्षण का आधार बना था सोशल और एडुकेशनल फैक्टर, अब बना इकोनॉमिक फैक्टर। देखिए ओबीसी, एससी और एसटी का जो रिजर्वेशन है देखें तो 27 प्लस 15 प्लस 7.5 ये आपका होता है 49.5% टोटल। 1992 में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जजमेंट आया था जिसे हम सभी जानते हैं इंदिरा साहनी केस के नाम से। इसमें 9 जजों के बेंच ने फैसला सुनाया था। इसके तहत आरक्षण पर 50% का कैप लगा दिया गया था कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता है। 2019 में संविधान संशोधन बिल लाकर आर्टिकल 15 व आर्टिकल 16 में चेंजेस किए गए थे। आर्टिकल 15 क्या कहता है तो रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ को लेके कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाना है। आर्टिकल 15 का तीसरा, चौथा और पांचवा क्लॉज लेजिस्लेचर को यह पावर देता है कि महिला, बच्चों व सोशली और एडुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए स्पेशल प्रोविजंस बना सकें। आर्टिकल 15 व आर्टिकल 16 में दो क्लॉज जोड़ के यह संशोधन किया गया था। आर्टिकल 15 के क्लॉज 6 में यह डाला गया, पहले क्लॉज 5 तक थे, फिर इस क्लॉज 6 को ऐड किया गया। Any provisions for advancement of any economical weaker section of citizens other than clauses mentioned in clause 4 and 5। मतलब जो टर्म्स क्लॉज 4 और 5 में मेंशन्ड है, जो कि ओबीसी, एससी और एसटी, इनके अलावा बचे हुए लोगों के लिए ये EWS कोटा की व्यवस्था की गई।
अब क्योंकि ये 10 परसेंट का EWS रिजर्वेशन देते के साथ 50 परसेंट का जो स्लैब था वो क्रॉस हो जा रहा था, इसलिए इस पर बवाल भी मचा। इसी बात को कल जस्टिस रविंद्र भट्ट ने भी उठाया और चीफ जस्टिस यू यू ललित ने इसका समर्थन भी किया था। ये दो जज इस रिजर्वेशन के खिलाफ में थे। एक और बात, जस्टिस यू यू ललित का कार्यकाल का कल अंतिम दिन था। अब जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जी उनको रिप्लेस करेंगे, मतलब हमारे नए सीजेआई होंगी डॉक्टर डी वाई चंद्रचूड़। देखिए, इसमें ओबीसी, एससी और एसटी को कहीं इंक्लूड नहीं किया गया था, तो इसी कारण कई पीआईएल भी डाले गए थे कि ये पूरा लॉ ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। एक और बात देखिए, उन्नीस सौ बानवे में भी ये बात उठी थी कि इकोनॉमिक बेसिस पर रिजर्वेशन प्रोवाइड की जाए, बट उस समय संविधान में संशोधन नहीं किया गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताकर उसे रिजेक्ट कर दिया था। लेकिन इस बार सरकार ने दिमाग लगाकर पहले ही संविधान में संशोधन कर लिया ताकि ये कॉन्स्टिट्यूशनली इनवैलिड तो ना हो सके। और जो 50 परसेंट के ब्रिज को क्रॉस करने की लॉजिक है, तो कई स्टेट्स में स्टेट्स कोटा का रिजर्वेशन पैंसठ से 70 परसेंट तक है, तो उस केस को ऐसे भी काफ़ी टाइम हो चुका है, तो समय के साथ परिस्थितियों में बदलाव आते रहना चाहिए। और ये EWS को दिया हुआ रिजर्वेशन बेसिक स्ट्रक्चर का किसी भी तरह से उल्लंघन नहीं करता है। याद रखने वाली बात यह है कि 103वें संविधान संशोधन से आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 में क्लॉज 6 को ऐड करके इकोनॉमिक बेसिस टर्म को लाया गया और EWS को 10 परसेंट रिजर्वेशन दिया गया है। आशा है ये पूरा टॉपिक आपको क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा। अगर ये इंफॉर्मेशंस आपको अच्छे लगे हों और आपके नॉलेज में थोड़ा सा भी वैल्यू एडिशन हुआ हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर किसी ऐसे ही टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।